नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल दिव्य नॉलेज में आपका स्वागत है। आज हम एलटी सहायक अध्यापक परीक्षा गणित, जो कि 8 अगस्त 2021 को हुआ था, उसका paper solve करेंगे। जो ऑफिशियल answer key है उसके अकॉर्डिंग करेंगे और थोड़ा डिस्कशन करेंगे उसके बारे में। तो जैसा कि आपको पता है, सहायक अध्यापक गणित का जो पेपर 8 अगस्त को हुआ था, तो ये जो सेट है प्रश्न पुस्तिका सीरीज ए ए मेरे पास है। तो इसमें हम सबसे पहले सीडीपी है तो सीडीपी सॉल्व करेंगे इसमें। तो देखिए, इसमें पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पाठ्यक्रम की रूपरेखा 2005 जो एनसीएफ 2005 है के अनुसार अंग्रेजी विषय को किस कक्षा से अनिवार्य किया गया था। तो ये पहला प्रश्न जो पूछ रहा है कि जो एनसीएफ 2005 है इसके अकॉर्डिंग जो अंग्रेजी विषय जो अंग्रेजी विषय है उसको किस जो है क्लास से हमने स्टार्ट किया करना है, इसके बारे में पूछा गया है। तो जैसा कि आपको पता है त्रिभाषा का सूत्र दिया था इसमें, तो एनसीएफ 2005 के अकॉर्डिंग जो है कक्षा कक्षा एक से इसमें हमने हमें जो है अंग्रेजी भाषा को अनिवार्य करने के लिए कहा गया था। इसी प्रकार क्वेश्चन नंबर दो है इसमें, निम्न में से कौन सी उत्तम परीक्षण की विशेषता नहीं है। तो विशेषता नहीं है, ध्यान रखना, ये पूछ रहा है कि विशेषता नहीं है, विशेषता है बोलता तो क्वेश्चन अलग हो जाता, तो कंफ्यूज करने के लिए नहीं है दिया हुआ है। तो देखिए वैधता, वैधता तो होनी चाहिए, जो वैलिडिटी है क्वेश्चन में वो होनी चाहिए, ठीक है। होने के लिए चारों की चारों चीज़ें होनी चाहिए, सब्जेक्टिविटी भी होनी चाहिए, ऑब्जेक्टिविटी भी होनी चाहिए और डिस्क्रिमिनेशन भी होना चाहिए, ठीक है। तो इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आप हमारा जो सबसे अच्छा आंसर हो सकता है उत्तम परीक्षण, जो सबसे अच्छा उत्तम परीक्षण होता है उसमें व्यक्तिनिष्ठता नहीं होती है, ये ध्यान रखना, क्या नहीं होती है, व्यक्तिनिष्ठता नहीं होती, क्योंकि व्यक्तिनिष्ठता अगर किसी क्वेश्चन पेपर में होगी तो उसमें क्या होगा कि जो अलग-अलग टीचर हैं अगर अलग-अलग तरीके से उस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करेंगे तो उसमें क्या होगा, उन वो अलग-अलग तरीके से मार्क्स मार्क्स दे सकते हैं, क्योंकि उनका जो पर्सनल व्यू भी उसमें आ जाता है। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा व्यक्ति निष्ठता। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री है, व्यक्तित्व मापन उपकरण सिक्सटीन पी एफ प्रश्नावली का निर्माण किसके द्वारा किया गया था। तो ये बहुत आसान सवाल है, ये किया गया था रेमंड बर्नार्ड कैटल के द्वारा। रेमंड बर्नार्ड कैटल के द्वारा ये जो है दिया गया था सिक्सटीन पी एफ प्रश्नावली। इसी प्रकार क्वेश्चन नंबर फोर है, क्रियात्मक अनुसंधान का प्रथम पद क्या होना चाहिए। तो सिंपल सी बात है, प्रथम पद होना चाहिए। सबसे पहले हम हमको क्या करना है, समस्या को पहचानना है। तो समस्या को पहचाना इसका क्या हो जाएगा?
समस्या को पहचानना इसका आंसर हो जाएगा। इसी प्रकार क्वेश्चन नंबर फाइव है, पूर्व दृष्टि सीखने के किस सिद्धांत, पूर्व दृष्टि सीखने के किस सिद्धांत में निहित होती है? पूर्व दृष्टि, जो पूर्व दृष्टि है फोर साइड जिसे कहते हैं, तो ये भी आसान सा क्वेश्चन है, इसमें भी ज़्यादा कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। पूर्व दृष्टि आता है तुम्हारा अंतर्दृष्टि, अंतर्दृष्टि द्वारा अधिगम का सिद्धांत जो है ये पूर्व दृष्टि में निहित होता है। ठीक, अगला क्वेश्चन है, ब्रूनर के अनुसार बालक की मानसिक अनुभूतियों का तरीका कौन सा नहीं है? जो मानसिक अनुभूतियाँ होती हैं, ठीक, मेंटल इमोशंस होते हैं, तो ब्रूनर के अकॉर्डिंग जो है कौन सा जो है, ब्रूनर के अनुसार बालक की मानसिक अनुभूतियों का तरीका कौन सा कौन सा नहीं है कह रहे हैं। ठीक है, कौन सा नहीं है, तो ये आएगा तुम्हारा मूर्त संक्रियात्मक। ठीक है, मूर्त संक्रियात्मक जो है नहीं है, बाकी सक्रिय सक्रियता हो गया, दृश्य प्रतिमा होगी और सांकेतिक होते हैं, ये सभी होते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, भाटिया बैटरी सामान्य बुद्धि परीक्षण में कितने उप परीक्षण हैं? सिंपल है ये भी, ये आप पढ़ सकते हैं, ये पांच होते हैं इसमें। इसी प्रकार क्वेश्चन नंबर एट है, रोरसा का स्याही धब्बा परीक्षण में कितने कार्ड होते हैं? ये भी दस होते हैं, आप इसे पढ़ सकते हैं, बहुत आसान सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, किस शिक्षण विधि में उदाहरणों के माध्यम से नए नियम का सिद्धांत निकाले जाते हैं? सिंपल है ये भी, ये आपने पढ़ा होगा बीएड जब आप कर रहे होंगे तो आगमन विधि है इसका। क्वेश्चन नंबर टेन, जीन पियाजे की संज्ञानात्मक विकास की मूर्त अवस्था, ये भी मूर्त जो कॉन्क्रीट जो अवस्था होती है वो कौन सी होती है? सात से बारह वर्ष होती है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, टर्मन के अनुसार मंद बुद्धि बालकों की बुद्धिलब्धि होती है। देखो टर्मन के अनुसार मंद बुद्धि बालकों के अकॉर्डिंग अगर आप इसमें सर्च करेंगे तो हमने भी सर्च किया था इसमें, तो वैसे इसमें जो है अस्सी से नवासी, एट्टी से एट्टी नाइन के बीच में उसमें दिखा रहा था, लेकिन हमने जो चार ऑप्शन दे रखे हैं इनमें से अगर लगाना है तो जो अकॉर्डिंग टू आंसर की ऑफिशियल आंसर की, तो इसका आंसर है सेवन कम। ठीक है, तो हो सकता है अगर क्वेश्चन अगर डाउट हो तो इसमें सबको मार्क्स मिल सकते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है अगला, ह्यूरिस्टिक विधि के पदों का सही क्रम होता है। तो जो ह्यूरिस्टिक विधि है इसका जो सही क्रम होता है तो सबसे पहला होता है इसमें समस्या उत्पन्न करना, फिर होता है तथ्यों की खोज करना, फिर होता है परिकल्पना का निर्माण करना। ठीक है, तो सिंपल सी बात है, सी सी वाला ऑप्शन इसमें सही होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, किस योजना में स्कूल को बाल गृह समझा गया है? ठीक है, बाल गृह समझा गया है, ये क्वेश्चन पूछा है। इसमें भी थोड़ा डाउट हो सकता है क्योंकि हमने वैसे ऑफिशियल जो आंसर किया उसमें डॉल्टन योजना दे रखा है, लेकिन बहुत जगह ये ठेका योजना भी इस, इसका आंसर दिया गया है, तो इसको आप स्टार लगा सकते हैं इसमें कि इसमें आपको आ, सभी को इसमें क्वेश्चन में आंसर जो नंबर मिल सकते हैं। ठीक, तो वैसे ऑफिशियल जो है वो डाल्टन योजना है। इसी प्रकार आगे बढ़ते हैं हम, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के अनुसार आर्थिक व सामाजिक रूप से पिछड़े वर्ग के बच्चों के लिए निजी विद्यालयों में सीट आरक्षित होती है। तो सिंपल सी बात है, जो अभी आप स्कूल में अगर कोई प्राइवेट स्कूल में पढ़ा रहे हैं या सरकारी स्कूल में आप पढ़ा रहे हैं तो आपको पता होगा कि वहाँ पर आरटीई के तहत 25% जो है सामाजिक रूप से पिछड़े या आर्थिक रूप से पिछड़े लोगों के लिए सीटें इसमें होती हैं 25%। इसी प्रकार है संबंधवाद का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो सिंपल है इसमें, यह है थॉर्नडाइक। ठीक, बढ़ते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर 16, व्यक्तिगत परीक्षण का मापन व्यक्तिगत परीक्षण का प्रकार है। जो पर्सनैलिटी टेस्ट होता है उसका एक प्रकार है, कौन सा इसका प्रकार हो सकता है? तो इसका जो आंसर है बी है इसमें, वेस्लर वैल्यू परीक्षण। तो आप पढ़ सकते हैं, ये है। ठीक है, आर्मी बीटा आर्मी अल्फा ये है नहीं, एंडरसन बुद्धि हो तो बुद्धि का हो गया, सीधा हो गया। ठीक, तो जो इसका सही आंसर है वेस्लर वैल्यू परीक्षण। आर्मी अल्फा और आर्मी बीटा जो है तुम्हारे तुम्हारे ये नहीं होगा। ठीक, क्वेश्चन नंबर 17, बाह्य अभिक्रमित अनुदेशन को कहा जाता है, तो इसे क्या कहा जाता है? ये है तुम्हारा रेखी अभिक्रमित अनुदेशन, रेखी वाला आएगा, रेखी यानी कि linear programming instruction. Question number 18, मूल्यांकन का संबंध शिक्षण की किस अवस्था से है? जो मूल्यांकन होता है, वैसे मूल्यांकन अगर आप डिटेल वाइज पढ़ेंगे इसमें तो होता मूल्यांकन सभी में है, थोड़ा थोड़ा मूल्यांकन सभी में होता है, लेकिन जो मुख्य रूप से होता है वो लास्ट में होता है मूल्यांकन। जो आप देखते हैं शिक्षण की पश्चात जो क्रिया होती है, ठीक है, तो शिक्षक की पश्चात क्रिया होता है, यानी इसे बोल सकते हैं पोस्ट एक्टिव फेज में। क्वेश्चन नंबर 9, अधिगम का वक्र ग्राफ द्वारा प्रकट करता है। जो अधिगम का वक्र ग्राफ होता है क्या प्रकट करता है? ये तो सबसे पहले अधिगम की उन्नति हम की गति को भी करेगा, भूलने की गति को भी करेगा, स्मृति की गति को भी करेगा। तो इसका आंसर आएगा उपर्युक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 20, समूह शिक्षण, जो समूह शिक्षण का विकास किसने किया था? समूह यानी जो ग्रुप लर्निंग होती है, ठीक, तो जो उसका विकास किया था यह है फ्रीमैन। विकास कह रहा है, किसने शुरू किया था ये नहीं कह रहा है, विकास किया था फ्रीमैन ने। तो इसका आंसर होगा ए जे फ्रीमैन। अर्जित अभि अभिप्रेरकों के अंतर्गत आते हैं। अर्जित यानी कि जो आपको बाद में जिन्हें क्या करते हैं, अर्जित करते हैं, तो ये सिंपल है इसका सहयोग और प्रतिस्पर्धा। इसी प्रकार क्वेश्चन नंबर 22 है, अभिवृद्धि मापन की स्केलेरोग्राम विधि का प्रतिपादन किसने किया था? स्केलेरोग्राम, ठीक है। अब इसमें भी थोड़ा कंफ्यूजन है, जो ऑफिशियल आंसर किया उसने दिया है इसमें थर्स्टन, ठीक है, लेकिन आपने इसे वैसे सर्च कर सकते हैं इसे आप गूगल में, तो आप इसे सीधा गटमैन भी दे रहा है इसमें, तो इसमें आप हो सकता है इसमें सभी को बराबर मार्क्स मिले। तो गटमैन वैसे ऑफिशियल है, ठीक, और सॉरी थर्स्टन इसका ऑफिशियल है और जो है गटमैन भी इसका हो सकता है इसका आंसर। ऐसी क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, प्रेरणा के स्रोत में प्रथम चरण कौन सा है? ठीक है, प्रेरणा के स्रोत में प्रथम चरण कौन सा है? तो सिंपल है, इसके लिए एक शब्द आता है एनडीए। तो सबसे पहले नीड होती है, ठीक, तो इसका आवश्यकता होगा, पहले नीड होगा, फिर ड्राइव होगा, फिर नीड होता है, ड्राइव होता है, और तीसरा आपका N D I incentive, sorry N D I I होगा इंसेंटिव। तो सबसे पहले नीड, ड्राइव और इंसेंटिव, तो इसका आंसर हो जाएगा किसमें, नीड चाहिए इसमें, तो नीड के लिए हो जाएगा आवश्यकता। क्वेश्चन नंबर फोर्टी ट्वेंटी फोर, विद्यार्थी द्वारा इतिहास कक्षा में सीखी गई अवधारणा का उपयोग हिंदी कक्षा में किया जाता है, यह उदाहरण है। इतिहास की कक्षा में सीखी गई हिंदी और की कक्षा में क्या किया जा सकता है? तो सिंपल है, धनात्मक हो जाएगा इसमें, धनात्मक अंतर यानी धनात्मक ट्रांसफर जो हो जाता है इसका, पॉजिटिव ट्रांसफर हो जाएगा, ठीक। किसी परीक्षण में प्रश्नों की संख्या बढ़ाने पर, प्रश्नों की संख्या बढ़ाएंगे तो क्या होगा इसमें, विश्व विश्वसनीयता इसमें क्या हो जाएगी आपकी, बढ़ जाएगी, क्योंकि जितने ज़्यादा क्वेश्चन करेंगे तो हो सकता है, क्योंकि अगर मान लो जितने कम क्वेश्चन देंगे तो आप कम क्वेश्चन में पता नहीं कर सकते हैं कि जो है आप अच्छा परीक्षण कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं। ज़्यादा क्वेश्चन होंगे तो ज़्यादा आपको क्या मिलेगा, विश्वसनीयता मिलेगी, विश्वसनीयता बढ़ जाती है। व्यक्तिगत भिन्नता का ज्ञान शिक्षण का गुण निम्न में से किससे संबंधित होता है? निम्न में से किससे व्यक्तिगत भिन्नता में देखो, व्यक्तिगत गुण, व्यावसायिक गुण, सामाजिक गुण या उपर्युक्त में से कोई नहीं। व्यक्तिगत भिन्नता, तो देखिए वैसे व्यक्तिगत भिन्नता का ज्ञान शिक्षण का गुण किससे संबंधित है? वैसे जो ऑफिशियल दे रखा है इसमें वो है व्यावसायिक, व्यावसायिक गुण दे रखा है, ठीक है। तो हो सकता है इसमें जो है आंसर इसमें मिल सकता है, क्योंकि सामाजिक गुण भी हो सकता है वो, ठीक। तो आप देख सकते हैं सामाजिक गुण भी हो सकता है, लेकिन जो ऑफिशियल आंसर की डेट की है व्यावसायिक गुण ही दी है, तो हम व्यावसायिक गुण पे ही लगाएंगे इसे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, मनोविज्ञान में व्यक्ति के किसी अन्य व्यक्ति के जैसा अपने को प्रदर्शित करना कौन सी कौन सी रक, कौन सी युक्ति के अंतर्गत आता है? ठीक है, मनोविज्ञान के किसी अन्य व्यक्ति के जैसा, जैसे किसी अन्य व्यक्ति के जैसा अगर दिखता है तो इसमें आता है तादात्म तादात्म्यीकरण, ठीक है, तादात्म्यीकरण या फिर इसे हम कहेंगे आइडेंटिफिकेशन। अगला क्वेश्चन है, ऐसे व्यक्ति जो सीधे सीधे अपने क्रोध को अभिव्यक्त नहीं कर पाते हैं, तो जो क्रोध को अभिव्यक्त नहीं कर पाते हैं तो ये आते हैं लंबकाई, जो लंबकाई वाले होते हैं, ए वाले, जो ए वाला है इसका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, किसके अनुसार संप्रेषण हर उस वस्तु को कहते हैं जो कि उस संदेश का अर्थ व्यक्त करती है जिससे एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक पहुंचाया जाता है, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक पहुंचाया जाता है। तो इसका जो सही आंसर है वो है ब्रूकर, ऑप्शन नंबर डी। और डेफिनेशन है तो डेफिनेशन याद करनी पड़ेगी आपको, पढ़ना पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी, किसने कहा कि मूल्यांकन को एक क्रमबद्ध प्रक्रिया के रूप में परिभाषित किया जा सकता है जो हमें बताती है कि छात्रों ने किस सीमा तक किन शैक्षिक उद्देश्यों को प्राप्त किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है डांडेकर। अब बहुत से लोग इसका आंसर कुछ और भी बता रहे थे, विकीपीडिया में देख रहे थे कुछ और भी है, लेकिन हमारे जो चार ऑप्शन हैं इनमें से जो डांडेकर ही इसका आंसर होना चाहिए। अब यहाँ से गणित वाला पोर्शन शुरू हो चुका है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, यदि समतल two x minus two y plus z equal to nine गोले x square plus y square plus z square को स्पर्श करता है तब आर का मान होगा। तो सिंपल सा है, इसका मैं आर का मान होगा तीन, थ्री। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, सरल आवर्त दोलक के लिए विस्थापन के किस मान पर गतिज और स्थितिज ऊर्जाओं के मान आधे होंगे? तो इसका आंसर है option number B plus minus A by two, sorry ये नहीं होगा, ये गलत है, plus minus A upon root two, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, द्विपद वितरण में प्राचलों की संख्या है। प्राचल जो द्विपद वितरण है इसमें प्राचलों की संख्या तो सिंपल है, तो इसमें प्राचलों की संख्या कितनी होगी, दो, द्विपद है तो दो होगी, ठीक। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, ए यदि ए थ्री क्रॉस थ्री कोटि का अवयव है तो सारणिक मॉड ऑफ के ए का मान होगा, तो के ए का जो मान होगा वो होगा K cube A, K cube A इसमें होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, ये जो संकेत किस निरूपित करता है? तो ये सिंपल है, ये जो है जेनर डायोड का तो नहीं करता है, वेरेक्टर डायोड भी नहीं करता है, ठीक है, और पीएन जंक्शन तो है नहीं, तो इसका मतलब ये होगा टनल डायोड, इसका होगा tunnel diode. Question number thirty six, electron की निम्न में से किस विशेषता के द्वारा चालक में विद्युत धारा ज्ञात की जाती है? तो इसका आंसर है केवल अनुगमन वेग द्वारा। थर्टी सिक्स का होगा केवल अनुगमन वेग द्वारा।
Next question number thirty seven, एक बिंदु पर किरण सदृश त्वरण है, तो इसका जो आंसर होगा वो होगा इसका आंसर आर के ऊपर दो बिंदु हैं, माइनस आर थीटा, थीटा के ऊपर एक बिंदु, तो थीटा के ऊपर एक बिंदु का स्क्वायर, यानी कि ये होगा स्क्वायर वाला लास्ट डी वाला। ठीक, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, निम्न अवकल समीकरण की डिग्री होगी, तो जो इसकी डिग्री होगी तो आप इसे सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करने के बाद जो इसकी डिग्री आ रही है वो आ रही है टू। थर्टी नाइन, केवल मुक्त आवेशों पर निर्भर करने वाली राशि है, तो यह है विद्युत विस्थापन सदिश। अगला है, हम जैसे ही विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर बढ़ते हैं तो गुरुत्वीय त्वरण जी का मान बढ़ता है। ठीक, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, निम्न अवकल समीकरण का समाकलन गुणक है, तो इसका जो समाकलन गुणक होता है वो आएगा तुम्हारा साइन एक्स, ये आएगा sine. Question number forty two, यदि आव्यूह ए सममित तथा विषम सममित दोनों आव्यूह है तो ऐसे आव्यूह को कहा जाता है शून्य आव्यूह। क्या कहा जाता है? शून्य आव्यूह कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी थ्री, इलेक्ट्रॉन की स्थिर द्रव्यमान ऊर्जा क्या होती है? तो ये होती है zero point five one mu. Question number forty four, आयतन प्रत्यास्थता गुणांक का व्युत्क्रम होता है। जो आयतन प्रत्यास्थता गुणांक का जो व्युत्क्रम होता है वो होता है यह संपीड्यता, कंप्रेसिबिलिटी। ठीक है, तो इसका आएगा ऑप्शन डी सही। सममित समूह समूह जी फोर की कोटि है, तो जी फोर की जो जी फोर नहीं एस फोर की जो कोटि है वो होगी ट्वेंटी फोर। क्या होगा? सॉरी, एस फोर की कोटि जो होती है four into three into two into one, यानी कि इसका आएगा आपका ट्वेंटी फोर। ठीक है, ऑप्शन डी, क्योंकि फोर फैक्टोरियल निकलता है तो four into three into two into one होगा। ठीक, question number forty six, Simpson के समाकलन के वन थर्ड नियम में वाई एक बहुपद है जिसकी राशि होती है, तो थोड़ा कंफ्यूजन है इसमें, जो ऑफिशियल है तो इसमें स्क्वायर दो दे रखा है, ठीक है, तो कहीं कहीं तीन भी होती है, कहीं कहीं चार भी होती है। ठीक, तो आप देख लीजिएगा, लेकिन ऑफिशियल आंसर की में टू है।
एक वृत्त में स्थित 21 बिंदुओं से बनी जीवाओं की संख्या होती है, 21 जीवाओं से बनी हुई संख्या होती है, ये है 210, ऑप्शन नंबर बी सही आएगा इसका। 48 है, F x equal to mod of x, x equal to zero पर है, पर है ये है तुम्हारा कंटिन्यूअस बट not डिफरेंशिएबल, यानी कि सतत लेकिन अवकलनीय नहीं, सतत नहीं, सतत लेकिन अवकलनीय नहीं, ठीक है।
ऐसा है ना जो क्लास टेंथ की पढ़ रही है ना उन्हीं को मैथ्स मिलेगी जिन्होंने बेसिक मैथ्स नहीं ली है क्योंकि टेंथ में दो मैथ्स है ना एक स्टैंडर्ड है और एक बेसिक है। तो जिन्होंने स्टैंडर्ड मैथ्स लिया वही मैथ्स ले पाएँगे वो वाली मैथ्स
क्वेश्चन नंबर 49 है, एक प्रिज्म की विभेदन क्षमता निर्भर करती है।
वो मैथ्स तो मैथ्स एक सिंपल सिंपल
जो प्रिज्म की विभेदन क्षमता किस चीज़ पर निर्भर करती है, तो ये है तुम्हारा प्रिज्म के आधार की मोटाई पर और प्रयुक्त प्रकाश की तरंगदैर्ध्य पर, ये दोनों पर होती है, तो दोनों ए और बी पर आए गए।
या पूछेंगे पता करना
तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर 49। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 50, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 50 में हम आते हैं, तो क्वेश्चन नंबर 50 में ये कह रहा है कि दी गई श्रेणी है, तो जो दी गई श्रेणी है देखो one minus one upon two इस टाइप से है, तो कौन सी है, तो ये हो जाएगी कन्वर्जेंट। कन्वर्जेंट बोलेंगे इसे अभिसारी, तो क्या होगा इसमें, अभिसारी, ठीक। अगला क्वेश्चन है, यदि four x minus five y plus thirty three equal to zero और twenty x minus nine y equal to one zero seven दो प्रत्यावर्तन रेखाएं हैं, तब एक्स और वाई के बीच सहसंबंध गुणांक है।
तू अगर बारहवीं अगस्त आता है तो बेसिक मैथ्स ले मतलब यही मतलब ये ये अभी मैंने रिप्लाई नहीं करेगा नहीं करेगा।
तो जो सहसंबंध गुणांक आएगा इसमें ये आएगा थ्री अपॉन फाइव, सी वाला ऑप्शन सही,
और एडमिशन तू तू उसको फोन कर तेरा तूने क्या करना है?
ठीक। अगला अगला क्वेश्चन है, यदि y equal to log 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 x है तो डी वाई बाई जो डी एक्स निकलेगा इसमें ये आएगा तुम्हारा बी, बी में आएगा तुम्हारा x one upon x log x into log log x, option number B सही।
तेरी मर्जी तू स्टैंडर्ड मैथ्स भी ले सकता है और बेसिक मैथ्स भी सबसे सिंपल चीजें आती हैं सिंपल मैथ तो पूछ ले एक बार क्या कहते हैं
53 है, एक वर्ग आव्यूह समकोणी आव्यूह कहलाता है। तो समकोणी आव्यूह कब कहलाएगा, जिसमें जब ए ए टी ए ए की पावर टी इक्वल टू आता है आई के बराबर, यानी कि ऑप्शन नंबर डी जब सही होगा, ठीक है।
और तू अपने हिसाब से चूज कर स्टैंडर्ड मैथ्स भी मैथ्स में।
अगला क्वेश्चन है 54, समीशन वन अपॉन एन की पावर पी जब p is greater than one, जब पी एक से बड़ा होता है तो जो पी की, जो पी क्या होता है, ये होता है कन्वर्जेंट, कन्वर्जेंट यानी कि अभिसारी, ए इसका ऑप्शन होगा, ठीक है, कन्वर्जेंट अभिसारी। क्वेश्चन नंबर 55 है, divergent of r upon r cube का मान होगा, तो जो इसका आंसर है ये मान होता है इसका वन अपॉन आर, ठीक। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 56 में, निम्न में से कौन सा विकल्प ई और डेल इनवर्स के मध्य संबंध को सही बताता है। ठीक है, तो ये है आपका ई इनवर्स, ये आएगा E inverse equal to one minus del, तो ए वाला ऑप्शन सही रहेगा इसमें। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन, बावन पत्तों के ताश के बंडल में से एक पत्ता खींचा जाता है तो पत्ते के इक्यावन की प्रायिकता, तो इक्यावन की प्रायिकता होगी एक बट्टे तेरह, डी वाला ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट, विवर्तन ग्रेटिंग है, तो ये होता है तुम्हारा, ये होता है एन स्लिट विवर्तन को बोलते हैं, क्या बोलते हैं इसे? एन स्लिट विवर्तन। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन, कल्पित कार्य समीकरण में अविस्तारित डोरी द्वारा किया गया कल्पित कार्य है, तो ये होता है जीरो, ये आएगा क्या? Zero, A option. Sixty, limit x tends to infinity log x upon x का मान है, तो ये मान होगा इसमें, जो इसका मान आएगा इसमें वो आएगा जीरो, क्या आएगा इसमें? जीरो, ऑप्शन नंबर ए सही रहेगा इसमें। आ, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन, एक वर्ग अंतराल की उच्च सीमा और निम्न सीमा का अंतर कहलाता है, उच्च सीमा और निम्न सीमा का अंतर कहलाता है वर्ग माप, क्या कहलाता है? वर्ग माप। हो गया, बहुत आसान क्वेश्चन है। तो ये होता है तुम्हारा n, n plus one two n plus one upon six, A वाला ऑप्शन सही। जूल केल्विन प्रसार में कौन सी राशि स्थिर रहती है? तो जो राशि स्थिर रहती है वो होती है इसमें एंथैल्पी, सी ऑप्शन। फलन f x equal to mod of x minus one plus mod of x minus two अवकलनीय नहीं है, तो कौन से बिंदु पर नहीं है? तो एक्स बराबर दो पर नहीं है, तो सिक्सटी फोर वाला क्वेश्चन आपका सही होगा, कब बी सही होगा। ठीक, अगला क्वेश्चन है f x equal to x sine x, तब f dash pi by two बराबर है, तो f dash pi by two जो बराबर है ये बराबर है तुम्हारे एक के, वन, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। सिक्सटी सिक्स है फलन under root sixteen minus x square का परिसर है, तो जो इसका परिसर है, परिसर आएगा इसका जीरो और फोर, ठीक है, जीरो और फोर, ऑप्शन नंबर बी सही आएगा इसका। ठीक, sixty seven integration sine square x minus cos square x upon sine square x into cos square x d x का मान होगा, तो इसका सही मान है, इसका आंसर है B tan x plus cot x, tan x plus cot x, यानी कि ए ऑप्शन इसका सही आएगा। दो रेखाओं के रेखाओं जिनके दिक अनुपात दो तीन छः और एक दो दो हैं के बीच का न्यून कोण है, तो जो इनके बीच का न्यून कोण आएगा कॉस इनवर्स बीस बट्टे इक्कीस आएगा, कॉस इनवर्स बीस बट्टे इक्कीस, यानी कि ए ऑप्शन ठीक रहेगा। ठीक, आगे बढ़ते हैं question number sixty nine, F one तथा एफ टू फोकस दूरी के दो पतले लेंस समाक्षीय रूप से संपर्क में रखे हैं, इनकी लेंस संयोजन क्षमता होगी, तो लेंस जो संयोजन क्षमता है इनकी वो होगी Option number D, F one plus F two upon F one F two, तो डी ऑप्शन सही रहेगा। यदि x zero equal to x one तब F x zero comma x one बराबर होगा, तो यह है option number D, sorry D नहीं होगा, ये होगा ऑप्शन नंबर ए, ए आएगा इसमें, d by d x f x x equal to x naught k, ठीक है, सही आएगा। ऐसे क्वेश्चन नंबर सेवन है, समतल two x minus y plus four z equal to five और five x minus two point five y plus ten z equal to six है, तो ये जो इसका आंसर होगा वो आएगा तुम्हारा समांतर, क्या आएगा समांतर, ऑप्शन नंबर बी इसमें सही होगा। ठीक, सेवेंटी टू, यदि दो तरंगों के बीच पथांतर लैम्डा अपॉन एट है तो इनके बीच कलांतर होगा, तो सिंपल है, ये होगा pi by four, pi by four होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी थ्री, निम्न में से कौन सा विकल्प सही है। टेन हाइपरबोला थ्री एक्स की वैल्यू हमने निकालनी है, तो ये होगा tan three tan h x, three tan h x plus tan h cube x upon, यानी कि ऑप्शन डी वाला इसमें क्वेश्चन सही होगा। अगला है एक वलय आर प्लस डॉट बुलियन वलय कहा जाता है यदि, कब कहा जाएगा, जब ए स्क्वायर किसके इक्वल होगा, ए के, ठीक, यानी कि सी वाला ऑप्शन इसमें सही रहेगा। सेवेंटी फाइव है, G A A A square A cube A four A five A six equal to E के जनक हैं, तो इसके जो जनरेटर हैं वो हैं ए और ए फाइव, ए और ए फाइव, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसमें सही होगा। निम्न अवकल समीकरण का विशेष समाकलन होगा, जो विशेष समाकलन है इसमें x by two sine x, क्या है x by two sine x. Seventy seven, सदिश i cap minus two j cap plus two k cap के अनुदिश एक ऐसा सदिश जिसका परिमाण नौ इकाई है, तो जो नौ इकाई है ये हो जाएगा तुम्हारा ऑप्शन नंबर सी, सी वाला इसमें सही होगा। अगला क्वेश्चन है, एक उपग्रह पृथ्वी के चारों ओर वृत्ताकार कक्षा में एक समान चाल भी से घूम रहा है, यदि गुरुत्वीय बल अचानक समाप्त हो जाए तो उपग्रह क्या होगा। तो उपग्रह जो होगा अगर गुरुत्वीय बल समाप्त हो जाता है तो मूल कक्षा की स्पर्शरेखी दिशा में भी चाल से गति करेगा। क्या करेगा, मूल कक्षा की स्पर्शरेखी दिशा में भी चाल से गति करेगा, तो यानी कि ऑप्शन नंबर इसमें बी वाला सही रहेगा। सेवेंटी नाइन है, पी ए दे रखा है, पी बी दे रखा है, पी ए यूनियन बी भी दे रखा है, तो पी बी ऑब्लिक ए निकालना है इसमें, तो ये जो इसका आंसर है वो है टू अपॉन थ्री, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसमें सही रहेगा। ठीक, अस्सी क्वेश्चन सी है इसमें एट्टी वाला, कौची रिमोन समीकरण का ध्रुवीय रूप है, तो जो इसका ध्रुवीय रूप है तो ये है minus d d V upon d r और one upon r d V upon d theta, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। अब ये।
आंसर में थोड़ा आंसर पर डाउट है इसमें, तो इसमें भी सभी को आंसर मिल सकता है। अगला क्वेश्चन है 81, वक्र x equal to A cos cube A और y इक्वल टू ए के बिंदु थीटा इक्वल टू इतने पर अभिलंब की प्रवणता होगी। जो अभिलंब की प्रवणता होगी इसमें यह है 1, कितनी होगी इसमें 1 होगी। 82 है, यदि किसी बर्तन में बंद गैस के अणुओं का वर्ग माध्य मूल्य दुगना कर दिया जाए, अगर दुगना करेंगे तो दाब हो जाएगा, ये होगा 4 गुना, कितना हो जाएगा 4 गुना हो जाएगा। ए ऑप्शन सही रहेगा इसका। अगला क्वेश्चन है 83, उभयनिष्ठ कैटेनरी के किसी बिंदु पर वक्रता त्रिज्या दी जाती है, तो ये है ऑप्शन नंबर इसमें आएगा सेक स्क्वायर साई वाला, ठीक, यानी कि option number C, option number C इसका सही आंसर होगा। 84 है, sine inverse cos sine inverse under three upon two का मान है, तो ये जो मान है ये है pi by six, C option सही। 85 है, एक ए एम यू इक्वल होता है नौ सौ इकतीस दशमलव पाँच म्यू वोल्ट के। 86, एक कण 36 से 60 डिग्री कोण पर गतिज ऊर्जा कैसे प्रक्षेपित किया जाता है, उच्चतम बिंदु पर गतिज ऊर्जा होगी, तो यह के बाई फोर। समीकरण ये निरूपित करता है, तो ये निरूपित करता है एक शंकु को, किसे निरूपित करता है, एक शंकु को निरूपित करता है, तो सी ऑप्शन सही रहेगा इसमें। अगला है, कोई रेखा निर्देशांक अक्षों के साथ अल्फा बीटा इतना कोण बनाती है, तो cos two alpha two beta two gamma का मान होगा, तो इसमें जो मान है इसका यह है माइनस वन, डी ऑप्शन सही रहेगा, ठीक। अगला क्वेश्चन है 89, एक न्यूक्लियॉन का औसत संवेग नाभिक की द्रव्यमान संख्या ए के साथ कैसे बदलता है, तो ये आएगा इसका जो आंसर आएगा ए की power minus one upon three, A की power minus one upon three. Ninety, यदि mod of x plus three greater than equal ten है तब, तो जो x की वैल्यू आएगी वो आएगी x is belongs to minus infinity से माइनस थर्टी, ठीक, सी वाला ऑप्शन सही। 91 है, ए इक्वल टू दे रखा, तब आई ए की वैल्यू निकालनी है, तो ये होता है स्क्यू हर्मिशन, यानी कि तिरछा ninety two square upon E x cube का मान होगा, तो सिंपल है थ्री टू जा सिक्स, सिक्स एक्स इसका आंसर होता है, डी ऑप्शन सही। यदि सारणी की मॉड ऑफ इतना बराबर जीरो है तो एक्स की वैल्यू जो है, जो एक्स की वैल्यू आएगी माइनस वन और सिक्स आएगी, तो बी ऑप्शन सही रहेगा। 94 है, एक 12 वोल्ट की बैटरी जिसका आंतरिक प्रतिरोध इतना है, अधिकतम शक्ति ली जा सकती है, तो इसका आंसर है 144 वाट।
नाइन्टी फाइव इसका है माध्य माध्यिका और बहुलक में संबंध निकालना है तो ये हो जाएगा माध्य माइनस बहुलांक, माध्य माइनस बहुलांक इक्वल टू थ्री माध्य माइनस माध्यिका, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। नाइन्टी सिक्स है sine x minus sine three x upon sine square x minus cos square x का जो मान है ये आएगा माइनस टू साइन एक्स। अगला है एक निश्चित स्पेक्ट्रल लाइन, लाइन की तरंगदैर्ध्य चार हज़ार एंगस्ट्रॉम है, इसकी आवृत्ति एवं ऊर्जा होगी, आवृत्ति एवं ऊर्जा होगी इसकी, इसकी आवृत्ति एवं ऊर्जा होगी zero point seven five into ten की पावर फिफ्टीन हर्ज और थ्री पॉइंट वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट, यानी कि ए आंसर इसका सही होगा। द्विपद वितरण का माध्य है, तो द्विपद वितरण का जो माध्य है वो हो जाएगा बी ऑप्शन एन पी, ठीक है, तो क्या आएगा इसमें एन पी आएगा। नाइन्टी नाइन है कि चक्रीय क्रम में गैस की आंतरिक ऊर्जा वो क्या रहती है, नियत रहती है, इसका आंसर रहेगा नियत रहती है। और बूलियन व्यंजक y equal to A plus B plus A plus B का हल होगा, तो ये है mod of A dot B. तो इस तरीके से सौ क्वेश्चन हमने इसमें सॉल्व किए हैं। अगर कोई किसी क्वेश्चन पर आपको डाउट लगता है, लगता है तो आप कमेंट बॉक्स में हमसे बोल सकते हैं, बता सकते हैं हमको। और अगर आप चाहते हैं कि इनका डिटेल वाइज अगर आपको सॉल्यूशन चाहिए इन क्वेश्चनों का, तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए। तो धन्यवाद आपका बहुत बहुत।